देखिए, आज मैंने पहली बार blouse सिला है, वो भी इतना डिजाइनर। आइए देखते हैं कैसे सिलाए। Welcome to Rekha multi skill. अस्तर को यहाँ 12 इंच फोल्ड करते हुए शोल्डर को साढ़े छः इंच लिया है, तेरह इंच का शोल्डर था, हाफ लिया है। आर्म होल लिया है छः इंच। चेस्ट का एक चौथाई साढ़े आठ लेते हुए ढाई इंच का मार्जिन रखा है। चेस्ट यहाँ चौंतीस है, कमर तीस है। यहाँ लेंथ रख रहे हैं हम पंद्रह इंच, चौदह इंच हमें तैयार चाहिए, एक इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं। कमर का एक चौथाई साढ़े सात लेते हुए ढाई इंच का मार्जिन रखा है। ये हमारा फिटिंग का मार्क है, ये मार्जिन का मार्क है ढाई इंच। आप अपने अकॉर्डिंग ज़्यादा भी रख सकते हैं। यहाँ से साढ़े तीन इंच लेंगे हम चौड़ाई। ये मुद्दों को हम शेप देंगे, गोलाई शेप देते हुए। ऊपर से डॉट पॉइंट रखा है दस इंच। ये प्रिंसेस कट की शेप देंगे हम। शोल्डर से पाँच इंच की डॉट लगाते हुए यहाँ से शेप दे देंगे प्रिंसेस कट के लिए। चौड़ाई रखी है यहाँ पर डेढ़ इंच, ऊपर लंबाई भी डेढ़ इंच रखी है। इसे टेन इंच के पॉइंट से ज्वाइंट करते हुए गोलाई दे देंगे, शेप दे देंगे थोड़ी सी। जो पार्ट हमें काटने हैं, जिनकी कटिंग करनी है, उन्हें मैं डार्क कर रही हूँ। ये प्रिंसेस कट है, इनकी कटिंग कर लेंगे। ये प्रिंसेस कट की कटिंग कर लेंगे हम, एक्स्ट्रा को निकाल देंगे। ये फ्रंट पार्ट है, इधर ओपन बना रही हूँ मैं, इसलिए बीच में से कट कर लिया। गले का नाप देंगे, ऊपर से तीन इंच, लंबाई रखी है नौ इंच, आप और भी ज़्यादा रख सकते हैं। मैं यहाँ पे नेट का छोटा गला रख, रखूँगी, इसलिए मैंने नौ इंच थोड़ा डीप रखा है। ये गोलाई देते हुए हम कटिंग कर लेंगे, इस तरह से शेप आएगी। इन सभी पीसेस को हम मेन फैब्रिक पे रखते हुए कटिंग कर लेंगे। ये प्रिंसेस कट है, इसको भी कटिंग कर लेंगे। ये बैक साइड का नाप ले रहे हैं हम, बैक साइड को भी शोल्डर का हाफ लेते हुए साढ़े छः इंच, आर्म होल छः इंच लेंगे। यहाँ पर मार्जिन मैं दो इंच रखूँगी, साढ़े आठ से एक्स्ट्रा दो इंच ही रखा है। नीचे से भी दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन रखते हुए मार्क कर लेंगे। शोल्डर को ना गोलाई दे देंगे।
अब ये गले के नाप के लिए मैंने यहाँ पर लेंथ रखी है साढ़े नौ इंच और चौड़ाई रखी है तीन इंच। यहाँ पर मैं चौकोर गला ही बना रही हूँ। इसी शेप में मैं कटिंग कर लूँगी गले की। इसके ऊपर भी नेट की कटिंग होगी। ये मेन फैब्रिक पर रखते हुए हम उसी शेप में कटिंग कर लेंगे। जो सारे पार्ट हमने काटे थे उन सबको ज्वाइंट कर लेंगे। थोड़ी लूज सिलाई रखते हुए ज्वाइंट करेंगे। छोटे पार्ट आराम से ज्वाइंट हो जाते हैं, लेकिन जो थोड़े लंबे होते हैं उन्हें ज्वाइंट करने में दिक्कत होती है। वहाँ पर मैं ऑल पिन का यूज़ करूँगी, इससे कपड़े हिलेंगे नहीं, आराम से सिल जाएंगे। ये शेप को रखते हुए मैं फ्रंट पार्ट पर प्रिंसेस पार्ट को सिल दूंगी, ये अटैच कर दूंगी। यहाँ पर आराम से करने हैं, झोल ना आए। देखिए इस तरह से दूसरे पार्ट को भी इस तरह से रख के अटैच कर लेंगे। यहाँ पर ओकाई की पट्टी काट लेंगे, इसे डबल रखेंगे। इसके ऊपर भी मैं नेट अटैच करूँगी, जितना गला होगा उस पर एक्स्ट्रा। पहले इतना ही सिल लेंगे हम। ये हमारा नेट है, ये फ्रंट पे रहेगा। फ्रंट पार्ट को इसके ऊपर रखते हुए हम कटिंग कर लेंगे। इसे हम प्रिंसेस कट नहीं देंगे नेट को। ये गला मैंने छः इंच का रखा है, यहाँ पर चौड़ाई तीन इंच ही रखी है। आगे से ओपन कर लेंगे। ये मैं इसकी प्लेट्स के लिए नाप दे रही हूँ, साढ़े तीन इंच चौड़ाई रखते हुए ऊपर से डॉट पॉइंट दस इंच रखा है। इसे डार्क कर लेंगे और दूसरे पार्ट को इसके ऊपर रखते हुए इसके निशान दे लेंगे और इनके निशानों को उठाते हुए सिल लेंगे। ये हम यहाँ पर प्लेट्स लगा रहे हैं। ये मैं तिरछी पट्टियाँ काट रही हूँ गले के लिए। इन्हें डेढ़ इंच की रखना है, इसी तरह से काट लेंगे हम। नेट पर भी यही पट्टियाँ काम आएंगी। सीधे पार्ट पर रखते हुए इन पट्टियों को सिल लेंगे। एक सिलाई पट्टी के ऊपर से लगा लेंगे। पट्टी को मोड़ते हुए अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। ये गले हमारे तैयार हो गए। अब नेट को यहाँ पर रखते हुए ऑल पिन से अटैच कर लेंगे इस पार्ट पर और उसको सिलाई करते हुए अटैच करते जाएंगे।
ये हमारा फ्रंट में नेट लग चुका है, इस पे गले पे भी एक सिलाई लगा देंगे। अब हम इस नेट के गले को तिरछी पट्टी से तैयार करेंगे। उसी तरह सिलाई करनी है, एक ऊपर से सिलाई, फिर पट्टी पर सिलाई करनी है और ये कट देते हुए मोड़ देंगे हम, इससे झोल नहीं आती गले पर। अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए हम गला तैयार कर लेंगे। ये नेट का गला तैयार हो रहा है। पीछे के पार्ट को हमने ऑल पिन से अटैच कर लिया है। पीछे का पार्ट बहुत बड़ा है, इस वजह से ऑल पिन ज़्यादा यूज़ करनी है। यहाँ हाफ फोल्ड करते हुए साढ़े तीन इंच का मार्क लेके ऊपर डॉट पॉइंट दस इंच लेकर प्लेट का निशान लगा देंगे। दोनों तरफ निशान लगा लेंगे हम इस तरह से। यहाँ फ्रंट पार्ट पर हम हुक आई की पट्टियाँ लगाएंगे। पट्टियों में जहाँ तक हमारा नेट है वहाँ पर नेट ही अटैच किया है गले के लिए। फोल्ड करते हुए सिलाई कर देंगे यहाँ पर। ये हमारी हुक की पट्टी है, अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगी। अब हम आई की पट्टी लगाएंगे। आई की पट्टी को बैक साइड से लगाते हुए फ्रंट साइड में मोड़ते हुए लगाएंगे। यहाँ हम बैक साइड के पार्ट को सिलाई करेंगे। जो हमने ऑल पिन से सिक्योर कर रखा था उसे सिलाई करते हुए हम अटैच कर लेंगे। इसके गले पर हम छोटे-छोटे से कट्स लगा देंगे और तिरछी पट्टी लगाते हुए हम गला तैयार करेंगे। बैक साइड को नेट पे रखते हुए हम नेट को भी बैक साइड की शेप दे लेंगे। गले को हमें नहीं काटना, गला सिर्फ हमें ढाई इंच का रखना है, चौड़ाई तीन इंच की रखनी है और उसे गोल शेप देते हुए तैयार करेंगे तिरछी पट्टी लगाते हुए। इस तरह से गला तैयार हो जाएगा हमारा। यहाँ पर हम पूरे नेट को बैक साइड में अटैच कर देंगे ऑल पिन से सिक्योर करते हुए। यहाँ नेट अटैच कर रहे हैं, ये गले पर सिलाई लगा रहे हैं। गला हमारा नेट का एक्स्ट्रा रहेगा। ये हम पट्टियाँ लगाएंगे यहाँ पर, जो हमने निशान लगाए थे, आधे इंच की पट्टियाँ लगानी है।
ये हम बैक साइड और फ्रंट साइड को रखते हुए अटैच करेंगे। पहले शोल्डर अटैच करेंगे। दोनों शोल्डर अटैच हो गए हैं हमारे। नीचे से मैं मोड़ रही हूँ, यहाँ पर आप चाहें तो कमर की पट्टी लगा सकती हैं अस्तर के कपड़े में से, वो डेढ़ इंच की पट्टियाँ लगेंगी, लेकिन मैं यहाँ पर पट्टियाँ ना लगाकर अंदर की साइड फोल्ड करके मोड़ रही हूँ। ये इस तरह से हम फिटिंग दे लेंगे इस blouse को, ऊपर की चेस्ट की और कमर की, फिर ज्वाइंट कर लेंगे। मैं यहाँ पर इधर इसलिए सिल रही हूँ कि आपको ये बता सकूँ, अगर आप स्लीवलेस blouse पहनना पसंद करते हैं तो यहीं पर blouse सिल लें और उसके बाद अपने शोल्डर में तिरछी पट्टियाँ लगाकर आपका blouse तैयार हो जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पर नेट की बाजू अटैच करूँगी। इसके लिए मेरे पास जितना नेट है उसका यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर थोड़ा ही नेट रह गया था, चुन्नट वाली बाजू बनाऊँगी मैं, उनको शेप देते हुए इस तरह से नीचे से फोल्ड कर दूँगी बाजू के लिए और ऊपर की साइड से लूज सिलाई देनी है, एक सिलाई लेनी है सिर्फ। दोनों बाजुओं में इसी तरह से सिलनी है। एक धागा निकालते हुए सिलाई का दोनों तरफ से एक धागा निकालते हुए चुन्नट देते जाएंगे नेट में। जितनी बाजू आपको तैयार करनी है उतनी चुन्नट दे देंगे, इस तरह से हो जाएगा और इसे blouse के अंदर अटैच कर देंगे। अगर चुन्नट ज़्यादा होंगी तो और भी अच्छा लगेगा, लेकिन यहाँ पर नेट कम था इसलिए चुन्नट थोड़ी कम आई है। इस तरह से शेप आएगी। अब हम फाइनली blouse को सिल लेंगे। देखिए ये हमारा blouse तैयार हो गया, ये इसका फाइनल लुक है। ये तो स्टिचिंग थी, लेकिन मैं घर के कामों की दूसरी तरह की वीडियो भी बनाती रहती हूँ। उनको देखने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें।